हाय गाइज, कैसे हैं आप सब? सो इस वीडियो के ज़रिए मैं आप लोगों को अपनी संस्कृति के बारे में बता रही हूँ। जो लोग भी बिहार से होंगे उनको तो इस बारे में पता ही होगा। सो गाइज, यहाँ पर मैं बात कर रही हूँ मिथिला का एक प्रसिद्ध त्यौहार के बारे में, जो कि है सामा चकेवा, जो अभी चल रहा है और यह छठ के एक दिन पहले शुरू हो जाता है और कार्तिक महीने के पूर्णिमा को ख़त्म होता है। ये आठ दिन तक चलता है। वैसे तो ये त्यौहार उठता चला जा रहा है, बहुत ही कम लोग इसको मना रहे हैं, गांव में भी बहुत कम लोग इसको मनाते हैं। वैसे मैं खुद भी इसको नहीं मनाती हूँ। वैसे मेरे घर में पहले मनता था जब मेरी दीदी होती थी, लेकिन उसके बाद मतलब 2005 में जब उसकी शादी हो गई तो उसके बाद से ये नहीं मनता है। तो ये देखिए, मैं जब रास्ते से गुजर रही थी तो मैंने देखा कि यहाँ पर सामा चकेवा मिल रहा है, तो मैं यहाँ पर रुक गई और मैंने इसको रिकॉर्ड कर लिया कि मैं इसके बारे में आप लोगों को बताऊंगी। वैसे हम सब, मतलब मैं भी ये चीज़ सोचती हूँ कि पहले ज़माने में ये चीज़ होता था, जब मेरी दादी थी, हमारी दादी थी तो ऐसे होता था, ये त्यौहार मनाया जाता था। लेकिन ये सब सोचने से नहीं होगा, जो भी हमारी संस्कृति है उसको हमें भी कैरी करना होगा, तभी वो आगे तक जाएगा, नहीं तो ये ख़त्म हो जाएगा। और जो सामा चकेवा का जो त्यौहार है, जो न्यू जनरेशन है उनको तो इस बारे में पता भी नहीं होगा। जब मार्केट में देखते हैं तो सोचते हैं कि क्या मिल रहा है। तो मैं जब रास्ते से गुजर रही थी तो मैंने देखा और मैं यहाँ पर रुक गई और मेरी यादें ताज़ा हो गई। मेरे घर में भी ये खेला जाता था। तो आज तो लेट हो गया था क्योंकि ये छठ के पारण के दिन का वीडियो है, क्योंकि सामा चकेवा का जो त्यौहार है वो छठ के नहाए खाए से शुरू हो जाता है। मतलब जो मिट्टी का बनता है, जो कुछ भी बनता है, जैसे वृंदावन, वो सब नहाए खाए के दिन बन जाता है। और छठ के पारण के दिन से महिलाएं इसको खेलना शुरू कर देती है। जो भी लड़कियां होती हैं, महिलाएं होती हैं, वो इसको खेलना शुरू कर देती है। तो मैं लेट हो गई थी, तो मैंने सोचा कि मैं नेक्स्ट ईयर से इसको ज़रूर खेलूँगी। और इसको जब खेला जाता है तो जो मिथिला लोकगीत होता है सामा चकेवा का जो गाना होता है वो भी गाया जाता है। तो वो तो मुझे नहीं आता है, तो मैंने सोचा है कि यूट्यूब पे तो आजकल हर चीज़ अवेलेबल है, तो मैं उसको भी सीख लूँगी, तभी ये आगे कैरी होगा। नहीं तो जो हमारा नेक्स्ट जनरेशन होगा उनको तो पता भी नहीं होगा कि सामा चकेवा होता क्या है। और बहुत से लोग इस त्यौहार को गांव से जोड़ते हैं, बट ऐसा नहीं है। ये त्यौहार शहरों में भी मनाया जाता है क्योंकि ये हमारी संस्कृति है। और ये जो त्यौहार है भाई बहन के बीच घनिष्ठ संबंध को दर्शाने वाला त्यौहार है और इसका वर्णन पुराणों में भी मिला है। इसकी जो कहानी है, सामा कृष्ण की पुत्री थी जिन पर अवैध संबंध का गलत आरोप लगा था, जिसके कारण सामा के पिता कृष्ण ने गुस्से में आकर उन्हें मनुष्य से पक्षी बन जाने की सज़ा दे दी थी। लेकिन अपने भाई चकेवा के प्रेम और त्याग के कारण वह फिर से मनुष्य बन गई थी।
मिथिला में महिलाएँ और लड़कियाँ शाम के समय एक बाँस की टोकरी में सामा चकेवा, चुगिला और वृंदावन की मूर्तियाँ रखकर खेलती है। फिर सामा चकेवा का मैथिली लोकगीत गाती है। तो इस तरीके से सामा चकेवा खेलती है। सो गाइज़ ये भी हमारा एक प्रसिद्ध त्यौहार है, मिथिला का एक प्रसिद्ध त्यौहार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आएगा, उसको भी प्रेस करना है। और जब आप उसको प्रेस करेंगे तो एक ऑल लिखा हुआ ऑप्शन आएगा, आपको उसको क्लिक करना है, तभी आपको मेरे ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाएगा। Thank you.